Hello everyone, welcome back to Law Diary. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं difference between magistrate, judge and justice के बारे में। क्या है पूरा क्राइटेरिया, अपॉइंटमेंट से लेके रिटायरमेंट तक का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाले हैं आज के इस वीडियो में, तो बने रहिए एंड तक। बढ़ते हैं वीडियो की ओर। Magistrate यानी दंडाधिकारी, जज यानी न्यायाधीश और Justice यानी न्यायमूर्ति। इन सबका अंतर जानने से पहले हमें ये जानना बेहद ज़रूरी है कि केसेस कितने तरह के होते हैं। केसेस मुख्यतः दो तरह के होते हैं। एक होता है सिविल केसेस, जिसे हम हिंदी में व्यवहार मामले कहते हैं और उर्दू में दीवानी मामले कहते हैं, और दूसरा होता है क्रिमिनल केसेस, जिसे हिंदी में दांडिक मामले कहते हैं और उर्दू में फौजदारी मामले भी कहते हैं। सिविल केसेस में डिमांड की जाती है राइट्स एंड कंपेंसेशन की। क्या होते हैं सिविल केसेस? जैसे कि कॉपीराइट के मामले, पेटेंट के मामले, ट्रेडमार्क के मामले एक्सेट्रा। और क्रिमिनल केसेस में डिमांड की जाती है पनिशमेंट की। तो कौन से होते हैं criminal cases? Murder, harassment, theft, extortion etcetera. चलिए अब बात करते हैं कोर्ट्स की। लोअर कोर्ट यानी निचली अदालत। क्रिमिनल केसेस को जो देखते हैं उनको जुडिशियल Magistrate कहा जाता है। ये जुडिशियल Magistrate क्लास वन और क्लास टू के हो सकते हैं, और जो सिविल केसेस को देखते हैं उन्हें सिविल जज कहा जाता है। अब आते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तरफ। ये तो आपने सुना ही होगा, जिला एवं सत्र न्यायालय यानी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट। यहाँ क्रिमिनल केसेस को सेशन कोर्ट में सेशन जजेस देखते हैं, सत्र न्यायाधीश कहते हैं जिसे हम। सिविल केसेस को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जजेस यानी जिला न्यायाधीश देखते हैं। तो अब बात करते हैं Justice की यानी न्यायमूर्ति की। न्यायमूर्ति हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में होते हैं। हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय और सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय। यहाँ जजेस को Justice कहा जाता है यानी कि न्यायमूर्ति। तो अब बात करते हैं हम पूरे डिफरेंसेस के बारे में। Magistrate, जज को समझने की कोशिश करते हैं अलग-अलग लेवल के क्राइटेरिया के जरिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं अपॉइंटमेंट क्राइटेरिया। Magistrate बनने के लिए लॉयर्स यानी जिसने कानून की डिग्री ले रखी है वो एक एग्ज़ाम क्लियर करके Magistrate बन सकता है। जज बनने के लिए लॉयर्स को एक मिनिमम एक्सपीरियंस लेना होता है, फिर वो जज की एग्ज़ाम देकर जज बन सकते हैं। और Justice बनने के लिए अगर कोई व्यक्ति Justice बनना चाहता है तो उसे पहले जज बनना पड़ेगा, फिर उसे Justice के लिए प्रमोट किया जाता है। तो अब देखते हैं हम सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या होता है।
Magistrate के लिए एक एग्ज़ाम देनी होती है जिसे हर स्टेट जुडिशरी के एग्ज़ाम के रूप में कंडक्ट करती है और Magistrate का सिलेक्शन किया जाता है। उसी तरह जजेस के लिए भी एक एग्ज़ाम होती है, ये एग्ज़ाम advocates दे सकते हैं। जज की नियुक्ति Magistrate के द्वारा भी की जा सकती है, यानी कि जो Magistrate एक लंबे समय से Magistrate के पद पर कार्यरत है उन्हें जज के रूप में भी प्रमोट किया जाता है और Justice को अपॉइंट किया जाता है। इनका सिलेक्शन क्राइटेरिया अपॉइंटमेंट के थ्रू होता है। अब हम कोर्ट का क्राइटेरिया देखते हैं। Magistrate जहां बैठते हैं वो लोअर कोर्ट होता है। Magistrate हमेशा लोअर कोर्ट में बैठते हैं। जजेस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सेशन कोर्ट में बैठते हैं और Justice हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में बैठते हैं। तो अब हम इनके जुरिस्डिक्शन का क्राइटेरिया देखते हैं, यानी कि अधिकार क्षेत्र। Magistrate का एक लिमिटेड एरिया होता है डिस्ट्रिक्ट में, यानी कि एक सीमित एरिया में वो होते हैं डिस्ट्रिक्ट के अंदर। और जजेस का क्राइटेरिया होता है जुरिस्डिक्शन का, यानी उनका कार्य क्षेत्र पूरे डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे होता है, वो पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए काम करते हैं। और Justice का जुरिस्डिक्शन एरिया पूरा स्टेट और पूरी कंट्री के लिए होता है। अब हम केसेस का क्राइटेरिया देखते हैं। टाइप्स ऑफ केसेस क्या होते हैं, ये जो हैंडल करते हैं। Magistrate क्रिमिनल केसेस हैंडल करते हैं, जजेस क्रिमिनल और सिविल दोनों तरह की केसेस को हैंडल करते हैं और Justice सभी तरह के केसेस को हैंडल करते हैं। इनफैक्ट जो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में जो भी डिस्प्यूट्स होते रहते हैं उन्हें भी Justice हैंडल करते हैं। अब हम पावर ऑफ पनिशमेंट के क्राइटेरिया को डिस्कस करते हैं। एक Magistrate को मैक्सिमम सात साल तक की कारावास की सज़ा देने का प्रावधान है और जजेस को आजीवन कारावास या फिर फांसी की भी सज़ा वो दे सकते हैं और Justice भी सेम उसी तरह दोनों तरह के वो सज़ा दे सकते हैं, आजीवन कारावास और फांसी की सज़ा भी वो दे सकते हैं। तो रिटायरमेंट एज क्या होती है हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे, रिटायरमेंट क्राइटेरिया के बारे में। Magistrate वैसे तो 60 इयर्स का होता है उनका, लेकिन Magistrate कभी भी रिटायर नहीं होते। जनरली इनको जज के लिए प्रमोट किया जाता है और जजेस के रिटायरमेंट का एज क्राइटेरिया है 60 इयर्स का। सेम उसी तरह Justice के लिए 62 years for high court जजेस and 65 years for supreme court justice के लिए होता है। 62 years for high court and 65 years for supreme court. तो आई होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। ऐसे ही लीगल अवेयरनेस की इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं इस चैनल पे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।